आज सुबह ये हादसा हुआ है कंचन जंगा ट्रेन जो की अगरतला से सियालदा जा रही थी उसका एकसिडेन्ट हुआ है रियर एंड से एक गुड्स ट्रेन ने पीछे से सिगनल को डिस्रिगार्ड करके आके उसको हिट किया है उसकी वज़े से जो सबसे पीछे का गार्ड क का डिबबा था वो बुरी तरह से शती ग्रस्त हो गया है और आगे दो पार्सल वैन लगे हुए थे जिनकी वज़े से ज्यादा शती और पैसेंजर्स को नहीं हुई और उसके आगे जो जेनरल गंपार्टमेंट थे वो भी थोड़े से शती ग्रस्त हुए है तो इसमें जो तो रस्क्यू उपरेशन से हैं सबसे पहले हमारी प्राइरिटी है थी कि रस्क्यू हो जाएं लोग तो रस्क्यू अपरेशन स कम्प्लीट हो गए है हमारा एरिया ओफिटर जो जलपाई-गुडी में निव जलपाई-गुडी में है और उसकी टीम तुरंत वहां स्टेट और डिस्ट्रिक्ट के अड्मिनिस्ट्रेशन भी आ गया और एंडी आरेफ आर्मी एवरीबडी सब कोई महां पर पहुच गये हैं घटनास्तर पर रेस्क्यू के लिए तो सारा रेस्क्यू कंप्रीट हो गया है अनफॉचनेटली यह खबर है कि करीब पांच लोगों की जाने गई हैं और हमारा जो स्टाफ है हमारा जो ड्राइवर थे जिननोंने वो सिगनल को डिस्रिगाड करके आगे चले गए उनकी भी जान चले गई है और जो गार्ड थे जो सबसे पीछे का डिबा था गंचन जंगा का उनकी बी जान गई है इस पूरे घटना करव में देश पासी जरूर जानना चाहेंगे कि कितने लोगों की अब तक मौत सुधा दी जा रही है इसके बारे में अभी तक हमारी जानकारी के अनुसार 5 पैसेंजर्स की डेथ हुई है और बाकी लोगों को जो वहां का नजदी की अस्पताल है नौर्थ बेंगॉल मेडिकल कॉलेज वहां पर पहुचा दिया गया है सारी अम्बूलेंसे आ गई थी उसकी मदद से लगबग 50 लोग इंजर्ड हैं जो कि अभी हॉस्पिटल में है पर इंजरी शायद उतनी ग्रीवस नहीं है और पूरी तरह की मेडिकल हेल्प उनको दी जा रही है रेलवे के हॉस्पिटल के डॉक्टर्स भी वहां पहुच गये हैं और उनको उनका इलाज पूरी तरह से कराया जा रहा है लाइन आप लोग के लवारा काम कर रहा है जो पैसेंजर है उस ट्रेन में जो सफर कर रहे हैं उनको तदकाल अपने लोगों तक पहुंच सके इसके लिए क्या सुझाए पिए इसके लिए हमने सबसे पहले तो यह अर्रेंजमेंट किया है कि सबसे पहले तो लोग डेस्की ह जाएं जो भी लोग उसमें फ़से हुएं उस हाथसे में जिनको मेडिकल हैल्प की आवश्यक्ता है उनको सबसे पहले मेडिकल हैल्प मिल जाए वो कारे पूरा हो गया है उसके बाद अब जो बची हुई ट्रेन है बाकी जो ठीक थाख हालत में ट्रेन है उसको अभी हम लो उनके लिए हम लोग पूरी तरह से देख भाल कर रहे हैं। उनके लिए हम लोग पूरी तरह से उनको दे रहे हैं। उसके अलावा टेलीफोन लाइन्स सब जगे स्टैबलिश हो गई हैं। हेलप लाइन्स स्टैबलिश हो गई हैं। जो कि हम लोगों ने शेयर की हैं आप लोगों से। उनको कृप्या करके फ्लैश करते रहें। कि जो लोग फोन पे जानकारी लेना चाहते हैं। उनको भी फोन पे जानकारी मिल जाए। कि लोगों से।